Nainital के थलाड़ी में 18 अक्टूबर 2021 को हुआ था भयानक हादसा, जहां गांव के कई घर बर्बाद हो गए थे, जिन्हें आज तक सरकार द्वारा आशियाने बनाकर नहीं दिए गए। आपको बता दें कि Nainital के विकासखंड ओखल कांडा के ग्राम थलाड़ी में 18 अक्टूबर 2021 को हुआ था भयानक भूस्खलन, जहां भारी बारिश के कारण पहाड़ी के दरक जाने से दर्दनाक हादसा हुआ था, जिसमें 5 परिवार बुरी तरह प्रभावित हुए थे तथा एक ही परिवार के 6 सदस्य और 4 मवेशियों की जान चली गई थी। जहां थलाड़ी के मृतकों को मुआवजा तो मिल गया था, परंतु जिनके घर बर्बाद हो गए थे उनको राहत के रूप में कुछ पैसे दिए गए जो कि पर्याप्त नहीं थे और उन सभी परिवारों को आज भी अपने रिश्तेदारों के यहाँ रहना पड़ रहा है। आपको बता दें कि जिस परिवार के 6 सदस्य मारे गए थे उनमें केवल 2 भाई ही जीवित बचे, जिन्होंने थलाड़ी से अपना पैतृक गांव छोड़ दिया है। अब वे बिंदु खत्ता हल्द्वानी में रहते हैं। वहीं ग्राम प्रधान गणेश सिंह का कहना था कि यदि इस बरसात के सीजन में इस तरह की आपदा दोबारा आई तो उनके पास कोई भी ऐसी जगह नहीं है जहां पर वो गांव वालों को शिफ्ट कर सके। लिहाजा उनका कहना है कि सरकार को चाहिए कि उनको विपत्ति के समय कुछ टेंट आदि व खाने पीने की सामग्री मुहैया कराने की जरूरत है। वहीं ग्राम प्रधान ने यह भी बताया कि पिछले 50 सालों से कराल बैंड से तकूरा बनचौकी तक सवा किलोमीटर की रोड आज तक डामरीकरण नहीं हो सकी है। लिहाजा ये अपने आप में बड़ी ही विडंबना की बात है। देखिए पूरी खबर वेद प्रकाश आर्य की UK24x7 के लिए Nainital से।
नमस्कार, स्वागत है आपका UK24x7 News में। मैं भीमताल से वेद प्रकाश आर्य आज विकासखंड ओखलकांडा के ग्राम सभा थलाड़ी में उपस्थित हूं और यहां पर 18 अक्टूबर 2021 में एक आपदा आई थी जो कि बहुत बड़ा लैंडस्लाइड था और जिसमें कई लोगों की जो है जान चली गई थी, कई परिवार बेघर हो गए थे और आज भी ये स्थिति बनी हुई है। तो यहाँ जो राजेश राजेंद्र सिंह रमेश सिंह बिष्ट जी जो हैं उन्होंने मुझे यहाँ पर बुलाया था कि आज तक उसका किसी ने भी कोई संज्ञान नहीं लिया है और मैं उनसे ही बात करता हूँ। सर नमस्कार, स्वागत है आपका UK24x7 News में। जी बताइए।
मैं गणेश सिंह ठटोला, प्रधान ग्राम पंचायत थलाड़ी। महोदय, 18 अक्टूबर 2021 को यहाँ पर आपदा आई थी, तब से लेके आज तक मैं कई बार उस समय के तत्कालीन जिलाधिकारी श्रीमान धीरज गर्ब्याल जी से भी मिला था और वर्तमान में जिलाधिकारी महोदय को भी दिया। उप जिलाधिकारी महोदय तो यहाँ 4 दिन रहे थे उस समय के तत्कालीन वाले, और तहसीलदार मैडम भी रही थी। लेकिन आज भी मेरे लगभग 15 परिवार मेरे गांव के अभी भी इस आपदा की खतरे में जी रहे हैं। इस बार तो फिर मौसम विभाग ने बड़ा अलर्ट जारी किया है कि इस बार लगभग पैंसठ प्रतिशत बारिश अधिक होगी। और मेरे पास कोई ऐसा स्थान नहीं है, अगर ऐसी कोई परिस्थिति आती है, मेरा विद्यालय, आंगनबाड़ी और पंचायत भवन, ये तीनों उसी आपदा वाले क्षेत्र में हैं। और हमारे पास इन लगभग चौदह पंद्रह परिवार जो ये आपदा की एरिया में अभी यहाँ पर निवास कर रहे हैं, इनको सुरक्षित जगह पर ले जाने के लिए मेरे पास कहीं भी ऐसी मेरे ग्राम पंचायत में कोई ऐसी जगह नहीं है।
नहीं, मैं आ, एक मिनट आपको रोक रहा हूँ। मैं कैमरामैन को बोलूँगा कि थोड़ा सा ये जो ऊपर वाला इलाका है उसको थोड़ा फोकस करें। ये दो मकान है, मकान के ऊपर से अब ये थोड़ा पुराना जैसा दिख रहा है, परंतु वहाँ पर ही वहाँ पर से आपदा हुई थी। और एक जो प, कितने परिवार, अब आप ये बताइए मुझे कि कितने परिवार उसमें प्रभावित हुए थे?
उसमें पांच परिवार प्रभावित हुए थे। पांच परिवारों का आशियाना वो ख़त्म हो चुका है और एक परिवार से छः लोगों की कैजुअल्टी वहाँ पे हुई थी और चार मवेशी मारे गए थे। तो
तो इस पर अभी जिला प्रशासन ने या उत्तराखंड प्रशासन ने कोई संज्ञान लिया है क्या?
ये मृतकों के मुआवजे के अलावा अन्य कोई भी अभी तक कोई संज्ञान नहीं लिया गया है। यहाँ पे मैं कई बार उच्चाधिकारियों से मिल चुका हूँ।
नहीं, मृतकों को मुआवजा मिल चुका है जिस परिवार का, तो उस परिवार में से कोई भी व्यक्ति अभी जीवित है?
हाँ, मृतकों को मुआवजा मिल उस परिवार में दो भाई वो जीवित हैं, तो वो यहाँ छोड़ के चले जा चुके हैं। वो इस समय वर्तमान में बिंदु खत्ता में रह रहा है एक भाई जिसका परिवार जिसका परिवार गया था, वो दोनों भाई वहीं हैं। एक तो वो सर्विस वाला है, पीडब्ल्यू में काम करता है, और भाई उसका दिहाड़ी मजदूरी करता है, उधर ही आपके कंपनी वगैरह में काम करता है।
अच्छा, आ, अब जो बाकी परिवार हैं, क्या आप उनके मेरे को नाम बता सकते हैं कि कितने परिवार और उसी जद में हैं और वो जो है इस आपदा की चपेट में आने वाले हैं?
जो इस समय दूसरे घरों में आश्रित आश्रित हैं, दूसरे लोगों के यहाँ आश्रित हैं या यहाँ से छोड़ के चले गए हैं, जिनको आशियाना नहीं मिला, उनमें भीम सिंह पुत्र बचे सिंह जो बाहर चले गए हैं, प्रकाश सिंह पुत्र बचे सिंह और आपके राजेंद्र सिंह पुत्र दीवान सिंह और किशन सिंह पुत्र बच्चे सिंह, वो यहीं पे दूसरे अपने चचा ताऊ के घर में रह रहे हैं। अभी तक इनको आवा, आवास की सुविधा नहीं मिली हुई है।
आ, जो उनके जो आवास गए थे, जो आवास क्षतिग्रस्त हो गए, क्या उनका कोई उनको कोई मुआवजा मिला?
मतलब सरकार ने उस समय पता नहीं मुझे, ये तो मेरे संज्ञान में है नहीं, थोड़ी बहुत जो भी है सत्तर अस्सी हज़ार या नब्बे हज़ार के आसपास की कुछ राहत दी थी, लेकिन उससे मकान नहीं बनाए जा सकते हैं क्योंकि सारा आशियाना उजड़ चुका था। आवास देने का उस समय के तत्कालीन उप जिलाधिकारी योगेंद्र मेहरा जी ने कहा था कि हम तत्काल इन्हें आवास दिलाएंगे करके, तो अभी तक कोई आवास की सुविधा इन्हें नहीं मिली है।
जबकि कितने घर उसमें से जो बेघर हो गए थे, जिनको क्षतिग्रस्त हुए थे?
वो 5 परिवार हैं।
पांच परिवार, इनका कहना है कि पांच परिवार जो है क्षतिग्रस्त हो गए थे, उनको अभी तक किसी तरह का कोई मुआवजा नहीं मिला है, जबकि प्रधानमंत्री आवास योजना है और अटल बिहारी वाजपेयी जो प्रधानमंत्री थे उनका भी अटल आवास योजना के नाम से जो पहले चलता था वो भी है। और मैं मुझे नहीं समझ में आता कि लोगों को जब इस तरह की आपदा में लोग जो है घिर जाते हैं, उनका सब कुछ नुकसान हो जाता है, परिवार चला गया। ये थलाड़ी गांव में करीब लगभग पंद्रह से बीस परिवार जो हैं जो कि आपदा की चपेट में उनको जो रेड जोन होता है उसमें ये हैं और अभी तक सरकार ने और या किसी जिला प्रशासन ने कोई भी जो कार्रवाई है इस पर नहीं की है, तो मजबूरन जो है आपको ये मुझे यहाँ पर बुलाना पड़ा। सर, आप सरकार से या जिला प्रशासन से क्या निवेदन करना चाहते हैं?
मैं यही निवेदन करना चाहूँगा कि आने वाले समय में बरसात इस समय ज़्यादा बताई गई है, मेरे पास को, मेरे ग्राम पंचायत में कोई ऐसा सुरक्षित क्षेत्र नहीं है कि मैं इतने परिवारों को कहीं पर विस्थापित कर सकूं। अगर ऐसी कोई स्थिति आती है तो सबसे पहले तो मैं प्रशासन से ये अनुरोध करूँगा, यहाँ पे ऐसी व्यवस्था के लिए तम सबसे पहले तो तंबू इस समय ज़्यादा जल्दी तो ये कुछ भी नहीं कर पाएंगे, मतलब तंबू वगैरह जो भी है, टेंट वगैरह यहाँ उपलब्ध कराए जाएँ और उसके बाद जो बेघर हुए हैं उनको घर मिले और आपदाग्रस्त क्षेत्र में इस क्षेत्र को सुरक्षित करने के लिए यहाँ पर काम किए जाएं, जिससे कि हमारे इतने परिवार यहाँ पर जो खतरे की जद में हैं उन्हें मतलब इससे बचाया जा सके।
आ, आ, क्या आप समझते हैं कि जैसे भी ये मैं देख पा रहा हूँ काफ़ी ऊपर है और इसमें छोटी छोटी दीवारें दे करके मतलब इस चीज़ को रोका जा सकता है क्या?
अब इसमें तो वैसे जियोलॉजिकल सर्वे हुआ है, उनकी क्या रिपोर्ट आई है हमें, मुझे तो उससे भी अवगत नहीं कराया गया है, उनकी रिपोर्ट से भी अवगत नहीं कराया गया है। ये तो प्रशासन का मामला है, ये कैसे सुरक्षित होंगे इस चीज़ की जिम्मेदारी प्रशासन की है। यहाँ दीवार लगाई जाए या प्लान पे बनाए जाए, किस तरीके से ये एरिया सुरक्षित की जा सकती है, जियोलॉजिकल वाले सर्वे के आधार पर यहाँ पर कार्य हो।
ठीक है, धन्यवाद। आपका कहना है कि यहाँ पर कुछ भी करे सरकार, जो लोगों के जो आशियाने हैं, लोगों का जीवन है, लोगों की जो घर गृहस्थी है, ज़मीन जायदाद है, वो सुरक्षित होना चाहिए। जो ये पूरे जो भी कदम हैं वो सरकार को उठाने चाहिए और जियोलॉजिकल सर्वे के हिसाब से जो भी उनकी रिपोर्ट होगी ये तो जांच का विषय है। कि जो करैल बैंड है, करैल बैंड से टकुड़ा बनचौकी तक ये जो रोड है वो कच्चा है, उसमें इस समय भी गाड़ियां स्लिप करने की संभावना है, काफ़ी उसमें पिरूल पड़ा हुआ है। तो उसके बारे में जो यहाँ के प्रधान जी हैं मैं उनसे भी बात करता हूँ। सर, क्या प्रॉब्लम है वो थोड़ा सा विस्तार में बताइए।
सर ये प्रॉब्लम ये है कि ये एक किलोमीटर 750 मीटर लगभग ये रो, रोड है, ये फॉरेस्ट की है, वन विभाग के पास है, ये लगभग आज से लगभग पचास पचपन साल पहले कटी हुई है। तो इससे आगे पीडब्ल्यूडी की रोडें हैं, ये ऐसी स्थिति हो गई है इसमें, ये बहुत ख़तरनाक स्थिति में आपने देखा होगा, आप उसी से गुजर के आ रहे हैं तो बहुत गड्ढे हो गए हैं। और इसे कई बार हम लोगों ने प्रयास भी किया, इस क्षेत्र के लोगों ने इसमें चुनाव बहिष्कार की भी बात रखी थी, फिर किन्हीं कारणों से अधिकारियों के समझाने से, नेताओं के बीच में आने से कि वो चीज़ें नहीं हुई, चुनाव बहिष्कार नहीं हुआ था, तो उसके बाद भी अभी तक हमें इसकी कोई सुध नहीं ले रहे।
क्या आपने ये बात कभी डीएफओ साहब के सामने उठाई है?
इसमें उस समय के तत्कालीन जो एसडीओ थे दिनकर तिवारी जी, वो यहाँ पर आए थे। इसमें उन्होंने यही कहा था कि पीडब्ल्यूडी को हर जैसे नई रोड करती है उसी प्रकार से प्रवेश करना पड़ेगा, तो हम इसमें अनापत्ति जल्दी मिल जाएगी, क्योंकि उसमें सिर्फ ज़मीन ट्रांसफ़र का है, पेड़ वेड़ तो कटने हैं नहीं, तो इसमें स्वीकृति जल्दी मिल जाएगी। लेकिन जो वन विभाग के नियम है उसके तहत कार्रवाई उसी तरीके से पीडब्ल्यूडी को करनी पड़ेगी। हाँ, क्योंकि उसमें भूमि हस्तांतरण का मामला अभी सुन रहे थे हम, बीच में कुछ चला है करके, लेकिन अभी तक हो कुछ नहीं पाएगा। बरसात का समय आ रहा है, यहाँ पूरा ये सब्जी उत्पादक क्षेत्र है, कच्ची सब्जी यहाँ पे होती है, तो आप अभी से चल चुकी है, ये आलू आलू हमारे यहाँ से चल चुका है, तो आलू और फल चल चुका है। उसके बाद ये मान के आप नवंबर लास्ट दिसंबर तक यहाँ से सब्जी उत्पादन जाते रहता है। तो बरसात के टाइम में भारी वाहन चलते हैं, तो उससे रोड बहुत ख़तरनाक हुई है। ज़रा आप उसको देखते हुए भी जाना, उसका वीडियो भी बना ले जाना।
क्या आपने इस बात का संज्ञान यहाँ के जो माननीय विधायक जी हैं श्री राम सिंह खड़ा जी, उनके संज्ञान में भी ये बात डाली है क्या?
उनके संज्ञान में डाली है, उन्होंने कई बार उनको इस, इस चीज़ के लिए बुलाया भी गया है। उन्होंने बताया कि प्रथम चरण की स्वीकृति हो चुकी है, द्वितीय चरण की स्वीकृति के लिए कार्रवाई चली हुई है। तो अब ये क्योंकि समय लंबा हो रहा है तो पब्लिक थोड़ा सा उसमें ज़रा वो हो रही है कि इसमें कार्रवाई हो पा रही है या नहीं हो पा रही है। हम विधायक जी से भी ये आशा तो रखते हैं कि वो कार्रवाई करेंगे, लेकिन कब होगी क्या होगी इसका कोई <laughs> वो नहीं है।
ठीक है ठीक है ठीक है, धन्यवाद, thank you.
इसमें मैंने जिलाधिकारी महोदय को भी परसों फिर अपनी तरफ से लिखित दिया है कि इसमें जब तक ये कार्रवाई न हो तब तक इसको मतलब वैसे वन विभाग से आप ठीक करवाएं करके।
2021 की जैसी बारिश हो तो उसमें लैंडस्लाइड और हो सकता है, तो ये इस पर सभी को, अधिकारियों को और प्रशासन को थोड़ा संज्ञान लेना चाहिए। मैं Ved Prakash Arya, UK24x7news के लिए अपने सहयोगी कैमरामैन विनोद जी के साथ भीमताल से।